नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel पर। आज आपके लिए बहुत बढ़िया रिक्रूटमेंट अपडेट लेकर आऊँ जो कि वाटर डिपार्टमेंट की तरफ से निकल के आ चुका है। बिल्कुल न्यू रिक्रूटमेंट अपडेट है, जिसके लिए आपको 3000 वैकेंसीज जो है आउट करी गई है, जिसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी की बात करूँ तो 4000 पर मंथ, फोर्टी सॉरी 4000 कह रहा हूँ, 47,000 पर मंथ आपकी सैलरी रहने वाली है। 18 से लेकर 38 ईयर तक के कैंडिडेट एलिजिबल है। सो कौन सा नोटिफिकेशन है, कौन कौन कैंडिडेट एलिजिबल होने वाले हैं, क्या क्या क्वालिफिकेशन मांगी गई है, वो पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। सो वीडियो को एंड तक पूरा जरूर देखिएगा। फर्स्ट टाइम आप हमारे चैनल पर आ रहे हैं तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और साथ के साथ बेल आइकन भी दबा लीजिएगा, जिससे आपको हर एक नोटिफिकेशन आपके मोबाइल में मिलता रहेगा और समय रहते आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। वैकेंसीज़ की बात करूँ तो और बहुत सारी वैकेंसीज़ हैं जिनको आप हमारी वेबसाइट पर जाके चेक करके अप्लाई कर सकते हैं, जिसके लिए सिंपली आपको गूगल में जाना है और वहाँ पर जाके टाइप करना है आपको, जो कि triple W Meet academy dot in first number पे आपको हमारी वेबसाइट मिल जाएगी। वहीं से सारे जॉब रिलेटेड अपडेट्स आप ले सकते हैं। किसी भी तरह का कोई भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। तो चलिए चलते हैं रिक्रूटमेंट अपडेट के ऊपर और वहीं पे चल के बाकी की इन्फॉर्मेशन जो है मैं आपके साथ शेयर करता हूँ इस रिक्रूटमेंट के बारे में। सबसे पहले तो यहाँ पे वैकेंसीज़ की बात कर लेते हैं। यहाँ पे है डेटा एंट्री ऑपरेटर की स्किल्ड की वैकेंसीज है दो, जिसके लिए आपको अप्लाई करना होगा, जिसके लिए ग्रेजुएशन आपकी एंड टाइपिंग इंग्लिश हिंदी है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे चौबीस हज़ार छः सौ अड़तालीस रुपये आपकी जो है यहाँ पे रहने वाली है सैलरी। उसके बाद है M T S semi skilled की है, जिसके लिए टेंथ पास अप्लाई कर सकते हैं, नाइनटीन थाउजेंड एटी फोर रुपीज़ आपकी सैलरी है। उसके बाद है M T S semi skilled की दो वैकेंसी हैं अलग लोकेशन के लिए, टेंथ पास कैंडिडेट एलिजिबल है, nineteen thousand eighty four rupees आपकी सैलरी है। उसके बाद M T S semi skilled के लिए है, लेकिन अलग लोकेशन के लिए टेंथ पास अप्लाई कर सकते हैं, बाईस हज़ार चार सौ बारह रुपये सैलरी रहेगी। डेटा एंट्री ऑपरेटर स्किल्ड की एक पोस्ट है, ग्रेजुएशन एंड टाइपिंग इंग्लिश पे है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसी के साथ ये लोकेशन है और twenty four thousand six hundred forty eight rupees आपकी सैलरी यहाँ पे जो है वो रहने वाली है। इसके लिए ये नोटिफिकेशन बी I C L की तरफ से आउट हुआ है, जो कि वाटर डिपार्टमेंट की ही के अंदर ही है। यहाँ पे आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरना होगा, जिसके लिए आपको अप्लाई करना है। यहाँ पे मैंने एज क्वालिफिकेशन सब कुछ बता दिया है, ऑनलाइन आपको करना है, कोई अदर फॉर्म नहीं है। जो कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड होंगे उनको टेलीफोन और ईमेल आईडी के थ्रू स्किल टेस्ट और इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। इसके अलावा और भी वैकेंसीज आई हैं, पीएनबी में वैकेंसीज आई हैं, वो इसके लिए भी आप अप्लाई कर सकते हैं, जिसमें अप्रेंटिस की वैकेंसीज है, प्लस इसी के साथ और भी वैकेंसीज हैं जिनके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके अंदर अगर मैं बात करूँ आई बी पी एस की तरफ से क्लर्क की वैकेंसीज का नोटिफिकेशन भी जो है वो आउट कर दिया गया है, जिसके आप अप्लाई करना स्टार्ट हो चुका है ऑलरेडी, अप्लाई कर सकते हैं। उसके लिए थर्टी डेज़ दिए गए हैं आपको, विद इन थर्टी डेज़ अप्लाई करना है और ग्रेजुएशन वाले कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल हैं और अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा। इसके अंदर बहुत सारी वैकेंसीज आउट हुई हैं। सो तीन तरह के नोटिफिकेशन है, एक तो ये बी I C L की तरफ से जो आया है वो आपको मैंने बताया है, ठीक है, ये वाटर डिपार्टमेंट के अंदर ही है। और एन डब्ल्यू डी ए आप देख सकते हैं यहाँ पे एन डब्ल्यू डी ए के हेडक्वार्टर फील्ड ऑफिस में है। और इसी के साथ सेकंड मैंने आपको बताया है जो कि पी एन बी के अंदर अप्रेंटिस की वैकेंसीज आई हैं उसके बारे में। और नेक्स्ट मैंने आपको बताया आई बी पी एस की वैकेंसीज आई हैं क्लर्क की।
उसके लिए भी आप अप्लाई कर सकते हैं। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में आपको दे दी हुई है तीनों ही, तो चेक करके अप्लाई कर लीजिएगा। ये था आज का नोटिफिकेशन, मिलता हूँ नई नोटिफिकेशन के साथ नई वीडियो के अंदर, तब तक के लिए धन्यवाद जी।